सब्सक्राइब करें पुरानीगाडी.com चैनल को और वेल आइकन पे किलिक करें सबसे पहले वीडियो देखने के लिए सबसक्राइब करने तो आइए सिटि करें साथ सबस्क्राइ doc continuing information और condition के बारे में तो दोस्तों आज हम बात करने वाले होंडा सिटी कार के बारे में जुकि आज ही दीपक कुमार जी ने मुझे अपनी गारी को बेजा हुआ है वो अपनी इस गारी को अर्चेंट में बेचना चाहते हैं मेरे पास काफी समय से काफी सरे लोगों की request भी आ रह सन भी है होंडा सिटी कार तो जिन दिन भाईयों की request आई थी वो भाई इस वीडियो को अंतक जरू देखिए क्योंकि लाजब आप condition है तो फ्रेंट्स जोगारी का model नंबर है 2010 और जोगारी चली हुई है मातरत 64000 किलोमीटर पित सर्विस रिकॉर्ट के साथ और साथ-साथ यह second honor car है और दोस्तों जोगारी का fuel type है वो है petrol और जोगारी का transmission है वो manual है साथ-साथ यह UP number registration car है और दोस्तों जो इस बग गारी खड़ी हुई है उत्रपदेश जासी की अंदर खड़ी हुई है साथ-साथ जोगारी का color है white color की आपको यह गारी देखने को मिल जाती है वही दोस्तों जो गारी का insurance valid है वो 2022 तक valid है गारी के all documentation complete है तो overall condition के अगर बारी में बात की जाए तो condition आप सभी गारी की देखी सकते हैं गारी पे किसे भी type का कोई भी आपको बड़ा sketches यह damaging देखने को मिलेगा नहीं साथ-साथ यह non accidental car है और दोस्तों अगर गारी के front profile के बारी म बात कर ली जाए तो headlights गारी के अंदर आप लोग good condition में देखी सकते हैं यह sedan गारी है और दोस्तों सबसे अच्छी बात है कि Honda की Honda City गारी सबसे ज़्यावट हुई थी क्योंकि इसका जो लोक है वो काफी जबरजस्त है काफी ज़्यादा लोगों को भाया था इसलिए सबसे ज़्यादा लोगों ने इस गारी को purchase भी किया और सबसे अच्छी बात जो है वो CNG, CNG पे यह गारी बहुत ही अच्छा एब्रेस देती है जिसके लिए सबसे ज़्यादा लोग इस गारी को खरीते भी है तो overall गारी की headlights तो आपको good condition में मिली जाते हैं निक्चे की side आपको वहीं दोस्तों अगरे गारी के interior के बारी में बात की जो है तो daxboard गारी में perfect condition में, AC गारी running condition में with music system के साथ और दोस्तों गारी के अंदर आपको power steering मिल जाते हैं चरो windows, power windows मिल जाते हैं चरो windows में आपको speakers included मिल जाते हैं और साथ-साथ charging slot मिल जाता है, USB slot मिल जाता है, seat cover काफ बात की जाए तो वो भी काफी अच्छी condition में, सबसे अच्छी बात यह इस गारी के अंदर कि CNG पे इसका pickup जो है, वो विल्कुल भी कम नहीं होता है, काफी अच्छा average भी देती है, तो overall अगर आप सभी इस Honda City गारी को खरीदना चाहते हैं, तो दोस्तों अगर आप सभी इस call करके उनसे पैसे कम कराना और एक अच्छी कीमत में, यानि कि अपने ही बजट के अंदर कार को purchase करना, तो जब तक आप उनको call नहीं करेंगे, तब तक आपको आपको आखरी price के बारे में कैसे पता चलेगा, तो friends, आपका गाम है उनको call करना, call करने के बाद उनसे price को कम कर लेंगे, तो आप सभी उनको call करिए, और एक अच्छी कीमत में, उनसे ये Honda City गारी आज के आज purchase करिए, और ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे यूडे चनल पुराने गारी.com को आज के आज subscribe करिए, वाल अकन पर जिरू प्रेस करिए, जिससे कि मेरी कोई भ कर रहे हों, या फिर आप किसी third party website पे car के उना सर्च कर रहे हों, friends पहले payment कभी किसी को नहीं करनी है, सबसे पहले जाके ओनर से car के मालिक से मिलिए, उसके बाद गारी को चला के देखिए, engine चकाउट करिए, सारी चीज़ा चकाउट करने के बाद ही उनको उनके हाथ में payment करि लेकि उससे पहले बिना गारी देखे, कभी भी किसी को payment नहीं करनी है, क्योंकि market में काफी सारे लोग fraud कर रहे हैं, उनसे बचिये, उनसे सापधान रहे हैं, सबसे अगर आप लोग अपनी कोई second hand car बेचना चाहते हैं, वो भी 24 hours के अंदर, मा तो 24 घंटे के अंदर, तो दो अपनी मन चाही कीमत में अपनी कार को बेच सकते हैं, तो दोस्तों अगर आपके पास कोई second hand car है, आप उसे बेचने का plan कर रहे हैं, तो जल्दी से मेरे whatsapp number पे send करिए, तो दोस्तों पुरानीगाडी.com पूरे इंडिया के अंदर number one YouTube channel बन चुका है, used car के मामले में, क्योंक मतलब कि आप direct car मालिक से phone करते हैं, उनी से bargaining करते हैं, और उनी से car purchase करते हैं, मतलब नहीं आप कोई mediator है, नहीं आप कोई dealer है, और आप लोग कम से कम, 60,000 से लेकि कम से अपने एक लाख रुपए तक बचाते भी हैं, तो friends, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे YouTube channel को subscribe नही पोचे!